Hello friends, good morning. ये दोस्तों, झाड़ू और सब लगा लेते हैं फटाफट, उसके बाद हमें बनानी है टेस्टी टेस्टी नाश्ता। तो चलिए दोस्तों देखिए, ये है नाश्ता बन के रेडी।
हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सभी लोग बहुत ठीक से होंगे और ठीक से रहें, जहाँ पे रहें स्वस्थ रहें, मस्त रहें।
नाश्ता बनाने के लिए दोस्तों चना की दाल, उड़द की दाल, चावल तीनों हम एक साथ भिगो दिए थे। हम तो भिगोए हुए थे ओवरनाइट, गल गया, उसको अच्छे से साफ़ कर लिए हैं। साफ़ करके दोस्तों पीस लिए हैं। देखिए इसी तरह बैटर होना चाहिए, बहुत ही अच्छे से बनेगा नाश्ता। तो इसकी स्टफिंग के लिए एक आलू, शिमला मिर्च, एक गाजर, हम तीनों इसको अच्छे से साफ़ करके आलू छील के कद्दूकस फटाफट कर लेते हैं दोस्तों। देखिए आप कद्दूकस। चलिए दोस्तों स्टफिंग तैयार लेते हैं। अदरक, लहसुन, मिर्चा, प्याज सब कुछ थोड़ा सा भून लिए। इसमें मसाले ऐड करने हैं, धनिया, हल्दी, मिर्चा, थोड़ी सी दालचीनी, स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक डाल दिए। इसको भून लिए हैं थोड़ा सा मसाला और प्याज सब कुछ। इसमें कद्दूकस किए हुए आलू पहले भूनेंगे मसाले के साथ। इसके बाद दोस्तों ना गाजर ये भी चलाते हुए थोड़ा सा भून लेंगे, शिमला मिर्चा सब एक साथ चलाते हुए भूनेंगे और थोड़ी देर ढक के मीडियम आंच पे पका लेंगे दोस्तों। देखिए और आगे चलिए, ये तो हमारा पक्के तैयार हो गया दोस्तों। रख दिए थे पाँच मिनट के लिए रेस्ट में। इसके बाद इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर और थोड़ा सी दालचीनी पाउडर, मिर्चा पाउडर, थोड़ी सी धनिया पाउडर और नमक जो है उसको अच्छे से मिला लेते हैं। एक कढ़ाई में हल्का सा तेल डाल दिए, पानी से छींटा करेंगे दोस्तों। बैटर को इसी तरह फैलाएंगे, ये बन, बना लेंगे हम डोसा। दोस्तों बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट डोसा बन के तैयार होता है दोस्तों। प्लीज़ आप सभी लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हेलो दोस्तों, हमारे तरीके से बनाए हुए ये नाश्ता आप सभी को कैसा लगा प्लीज़ प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। फटाफट देरी ना करते हुए बना लेते हैं नाश्ता। दोस्तों बच्चों को टिफ़िन में रख दीजिए, बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। प्लीज़ हमारे बच्चे तो ले गए हैं स्कूल, उनको बहुत पसंद आया है दोस्तों। इसी तरह ये चिपकेगा भी नहीं, बहुत अच्छे से डोसा बन के तैयार होगा दोस्तों। प्लीज़ आप सभी को ये हमारे तरीके से बनाए हुए दाल चावल के डोसा और सब्ज़ी की स्टफिंग आप सभी को कैसा लगा, प्लीज़ थोड़ी सी अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं और एक लाइक कर देना, अपने दोस्त के साथ शेयर करना। प्लीज़ हमारे भाई बहन जिस चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज़ आ जाइए आप सभी लोग, पहला निवाला आप सभी का हक बनता है दोस्तों।
डोसे के साथ खाने के लिए दोस्तों बना ले रहे हैं टमाटर, हरी धनिया पत्ती की चटनी, अदरक, लहसुन, मिर्चा सब लिए हुए हैं। बहुत चटपटा सिलबट्टे की चटनी दोस्तों बनाएँगे। हम लोग चटनी के साथ खाएँगे। आप सभी लोग जो चटनी के साथ भी खाइए, सोया सॉस के साथ खाइए और दोस्तों चाय के साथ भी नाश्ता कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगेगा।
हेलो दोस्तों, वीडियो में कुछ कमी हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ। सॉरी, माफ़ करें। Bye bye, take care.